आज मैं आपको नौकरी और करियर से जुड़े पांच महाउपाई बताऊंगी इसलिए जरूर जानिए चलिए पहले महाउपाई की बात करते हैं क्या आप भी सरकारी नौकरी की तलाश में हैं? एक नीबू के उपर चार लौंग गार दें और ओम च्री हनुमते नमा मंत्र का 108 बार जाब करकर नीबू को अपने साथ लेकर जाएं और हनुमान मंदर में चड़ा दें आपका काम जरूर बनेगा आई ये बात करते हैं आज के दूसरे महा उपाई की क्या आप अपने ओफिस में जौब से खुश नहीं हैं? दूसरी जौब चाहते हैं? तो एक काम करिए साथ अनाजों को एक साथ मिलाकर पक्षियों को खिलाएं मंदर में दर्शन करने जाएं और फिर ओफिस जाएं ओफिस में आपका सब काम बॉस की नजरों में आने लगेगा आपको तरक्की मिलेगी और आपका मन भी लगने लगेगा अब आज का तीसरा महा उपाई जानते हैं क्या आप नौकरी बदलना चाहते हैं? ऐसे में साचटे की दिन शनी देव का विधी पूर्वक पूजन करके एक मंतर बता रहे हूं इसका 108 बार जाप करें मंतर है ओम, शम, शनिश्चराय, नमाहा आपको दूसरी नौकरी मिलने का योग बनने लगेंगे आगे बनने से पहले आज का चौथा महा उपाई क्या है ये जानते हैं? आपको मन चाही सरकारी नौकरी चाहिए आपको नौकरी के लिए इंटिव्यू देने जाना है तो घर से निकलने से पहले हनुमान चालिसा का पाथ करना चाहिए अब शो का आखरी और पांचवा महा उपाई जानते हैं क्या बहुत महिनत करते हैं फिर भी प्रोमोशन नहीं हो रहा हर रोज शिवलिंग पर जल चड़ा कर अक्षत यानि की चावल अर्पित करें शास्त्रों के अनुसार इस उपाई से व्यक्ति को अखंड लक्षमी की प्राप्ति होती है यानि की आपका भी इस उपाई से प्रोमोशन पक्का है प्रोमोशन होगा तभी तो धन बड़ेगा